Students, welcome again to learn with dritiman. आज हमारा टॉपिक रहेगा विराम चिन्ह। विराम चिन्ह जो कि सिलेबस के अकॉर्डिंग नए टॉपिक है बिल्कुल आपके लिए, तो सभी को करना बहुत जरूरी है और इम्पोर्टेंट भी है और इजी भी है। चलिए स्टार्ट करते हैं। विराम चिन्ह, सबसे पहले तो इनका अर्थ जानिए, क्योंकि क्वेश्चन जो है वो बनता है और आपके एग्जाम में आ सकता है कि विराम चिन्ह का शाब्दिक अर्थ क्या है। विराम का शाब्दिक अर्थ है ठहराव अथवा रुकना। यानी विराम चिन्हों का यूज हम क्यों करते हैं? अपने वाक्य में थोड़ा सा ठहराव या रुकने के लिए, ठीक है। किसी भी भाषा को बोलते, पढ़ते या लिखते समय किसी कथन को समझाने के लिए अथवा भावों को स्पष्ट करने के लिए वाक्यों के बीच में या अंत में थोड़ा रुकना होता है, और इसी रुकावट का संकेत देने वाले लिखित चिन्ह क्या कहलाते हैं? विराम चिन्ह कहलाते हैं। तो यदि आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि विराम का अर्थ है, तो आपको याद रखना है ठहराव अथवा रुकना। देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल, जैसे रोको मत जाने दो। अब देखिए यहाँ पर रोको, उसके बाद थोड़ा विराम, मत जाने दो, तो ये थोड़ा सा सही वाक्य नहीं बना, क्योंकि हम यदि कहते हैं तो क्या कहेंगे, रोको मत और फिर ठहराव, जाने दो, और हमारी बात हो गई खत्म, ठीक है। तो लग गया पूर्ण विराम। तो हमने रोको मत के बाद थोड़ा सा ठहराव लिया, यहीं पर हमने विराम चिन्ह का यूज किया और अंत में जब हमारी बात खत्म हो गई तब हमने विराम चिन्ह का प्रयोग किया। तो यही होता है विराम चिन्ह, ठीक है, ठहराव या रुकना। अब देखिए हिंदी में कई तरह के विराम चिन्हों का यूज किया जाता है। तो ये देखिए पूर्ण विराम, पूर्ण विराम का चिन्ह है जो जिसे हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, फुल स्टॉप। तो देखिए एक साइड लिखे हैं विराम चिन्हों के नाम। विराम चिन्ह जो है वो हिंदी में बारह हैं, जिनको आपको याद रखना है, और दूसरे साइड लिखे हुए हैं चिन्ह, ठीक है। देखिए चिन्ह कैसे लिखा जाता है, ची, आधा ह और ना, ठीक है। इसको भी याद रखना है आपको शब्द शुद्धि के लिए। तो सबसे पहले हम देखते हैं पूर्ण विराम। तो ये तो आप जानते हैं कि जब वाक्य पूरा कर दिया जाता है तो पूर्ण विराम यानी फुल स्टॉप का प्रयोग हम करते हैं। जहां प्रश्न पूछा जाता हो उसे छोड़कर हर प्रकार के जो वाक्य होते हैं उसके अंत में हम क्या लगाते हैं, ये पूर्ण विराम लगाते हैं। तो ये आपको अच्छे से समझ में आया होगा। जैसे एग्जाम्पल के लिए भारत हमारा देश है, तो है के बाद हम क्या लगाएंगे, पूर्ण विराम। सुबह का समय था, उसके बाद हम क्या लगाएँगे? पूर्ण विराम, ठीक है? उसके बीच में कोई भी विराम चिन्ह का प्रयोग नहीं होगा, क्योंकि हमारी बात जो है वो प्रारंभ होती है और सीधा अंत में खत्म होती है, उसके बीच में हम बिल्कुल भी विराम नहीं लेते हैं। चलिए, ये आपको समझ में आया होगा। सेकंड देखिए, अर्ध विराम। देखिए, अल्प विराम और अर्ध विराम में थोड़ा सा अंतर होता है, और वो क्या अंतर होता है कि जहाँ पूर्ण विराम जितनी देर न रुककर उससे कुछ कम समय उसे रुकना हो। इसका मतलब क्या है कि जहाँ पर हम पूर्ण विराम लगा रहे हैं बात खत्म होने तक, तो हम थोड़ी देर के लिए यदि रुकें पूर्ण विराम से पहले, तो वहाँ हम अर्ध विराम का प्रयोग करते हैं। अब देखिए इसका एग्जाम्पल क्या हो सकता है। जैसे भगत सिंह नहीं रहे, वे अमर हो गए, ठीक है, तो रहे के बाद मैंने हल्का सा विराम लिया, तो यही विराम क्या है? अर्ध विराम है, ठीक है, पूर्ण विराम का आधा, जिसमें ऊपर देखिए डॉट लगा हुआ है और नीचे जो है वो अल्प विराम लगा हुआ है, तो ये क्या है? अर्ध विराम, ठीक है। जैसे नदी में बाढ़ आ गई, सभी अपना अपना घर बार छोड़कर जाने लगे, तो नदी में बाढ़ आ गई, उसके बाद मैंने क्या लिया? अर्ध विराम लिया, और उसके बाद सभी अपना अपना घर बार छोड़कर जाने लगे, बात खत्म हुई तो हमने लगाया फुल स्टॉप। नेक्स्ट देखिए अल्प विराम। अब ये कब लगेगा? इसका प्रयोग जो है वह अर्ध विराम से भी कम समय रुकने के लिए किया जाता है, ठीक है। अर्ध विराम से भी कम समय यदि रुकना हो तब हम अल्प विराम का प्रयोग करते हैं, और जो कि हम इंग्लिश में बोलते हैं कॉमा, तो इसे क्या कहते हैं? अल्प विराम। जैसे यदि मैं इसका एग्जाम्पल दूं तो इसका प्रयोग जो है वो समान पदों को अलग करने, दो उपवाक्य को अलग करने, ठीक है, या किसी को संबोधन कर रहे हों तो उपाधियों के लिए, बहुत सारी उपाधियाँ हैं तो हम वहाँ पर क्या लगा रहे हैं? अल्प विराम। अब एक एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ, और वो कैसे, जैसे राम, श्याम, गीता और मोहन, तो गीता और मोहन इनके बीच में तो हमने और लगाया, लेकिन राम, श्याम और गीता इनके बीच में हम क्या लगाएँगे? अल्प विराम, क्योंकि यहाँ हम अर्ध विराम से भी कम टाइम के लिए रुके, ठीक है। तो ये आपको समझ में आया होगा। या फिर मैंने आपको बताया कि कोई उपाधियाँ दी जाती हैं तब भी हल्का हल्का छोटा सा क्या करते हैं? कॉमा लगाते हैं, अल्प विराम लगाते हैं। जैसे किसी का नाम, जैसे सुभाष चंद्र बोस, गांधी जी, भगत सिंह, सभी हमारे देश में बहुत बड़े देशभक्त हुए। तो हमने जिनका प्रयोग शुरुआत में किया, जैसे गांधी जी, सुभाष चंद्र बोस, तो इनके बीच में क्या लगा? कोमा, ठीक है। और बाद में हमने क्या लगाया? और भगत सिंह, कोमा की जगह हमने क्या लगाया? और, ठीक है। तो ये होता है अल्प विराम। तो तीनों में कंफ्यूज नहीं होना है, हल्का सा रुकते हैं तो अल्प विराम, उससे थोड़ा सा ज्यादा रुकेंगे तो अर्ध विराम, और जब हमारा सेंटेंस पूरा हो जाएगा तो पूर्ण विराम, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है प्रश्न सूचक। तो इसके तो नाम से ही पता लग रहा है, यदि कोई प्रश्न पूछा जाता है, क्या, कब, इनसे प्रश्न उठते हैं, तो अंत में फुल स्टॉप की जगह क्वेश्चन मार्क लगाया जाता है। जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था कि जहाँ प्रश्न पूछा जाता है वहाँ केवल क्वेश्चन मार्क लगाते हैं, अदरवाइज सभी सेंटेंस के अंत में क्या लगाते हैं? फुल स्टॉप लगाते हैं, पूर्ण विराम लगाते हैं, ठीक है। तो इसका एग्जाम्पल जैसे कि तुम कब आओगे, ठीक है, तुम अपने, अपना गृह कार्य, क्या आपने अपना गृह कार्य पूरा कर लिया है, तो ये क्या है, किसी के द्वारा प्रश्न पूछा गया है, तो इसीलिए अंत में क्या आएगा? क्वेश्चन मार्क आएगा, प्रश्न सूचक विराम चिन्ह का प्रयोग होगा। चलिए नेक्स्ट देखिए विस्मय सूचक। विस्मय सूचक इसका जो चिन्ह है वो इस तरीके का होता है, फुल स्टॉप और नीचे डॉट। जैसे कुछ आश्चर्यजनक हो जाए, जैसे खुशी, हर्ष, घृणा, दुख हो जाए, या दया हो, या कोई शोक, या ऐसे जो भाव होते हैं उनको प्रकट करने के लिए हम इस चिन्ह का प्रयोग करते हैं। जैसे अगर एग्जाम्पल लें, अरे तुम आ गए, तो ये क्या हुआ, ये एक आश्चर्य की बात आ गई, तो हमने अरे के आगे क्या लगाया, विस्मय सूचक चिन्ह लगाया। वाह कितना सुंदर पक्षी है, तो यहाँ हमने खुशी व्यक्त की है, तो वाह के आगे क्या लगाएँगे, विस्मय सूचक लगाएँगे, ठीक है। तो वाह के आगे भी विस्मय सूचक लगाएँगे और जब वाक्य खत्म हो जाएगा तब भी विस्मय सूचक लगाएँगे, ये भी आपको याद रखना है। लेकिन कई बार जो विस्मय जो विस्मय सूचक वाक्य होते हैं, जैसे अरे, वाह, ओह, तो यहाँ तो विस्मय सूचक चिन्ह लगेगा इनके बाद, लेकिन जैसे ही सेंटेंस पूरा होता है तो कई बार विस्मय सूचक चिन्ह जो है वो नहीं भी लगता है और लग भी जाता है, तो इस चीज को भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ओह तुम्हारे साथ तो बहुत बुरा हुआ, ये क्या है, दुख प्रकट किया है, तो ओह के आगे क्या लगाएँगे, विस्मय सूचक चिन्ह। नेक्स्ट देखिए योजक चिन्ह। योजक चिन्ह कौन से होते हैं, जो कि दो शब्दों को जोड़ने का काम करते हैं, ठीक है। तो जैसे इसका जो चिन्ह तो है इस तरीके का, आप इसे देखिए ध्यान से। जैसे माता और पिता, हम द्वंद्व समास में देखते हैं इस तरीके का योजक चिन्ह लगा होता है, ठीक है। या सुख दुख, दिन रात, तो इनके बीच में योजक चिन्ह का प्रयोग हम करते हैं। नेक्स्ट देखिए निर्देशक चिन्ह। निर्देशक निर्देशक चिन्ह जो है वो योजक चिन्ह से थोड़े से क्या होते हैं, लंबे होते हैं। योजक चिन्ह से थोड़े से बड़े यदि आपको दिखाई दे तो वो होगा निर्देशक चिन्ह। किसी भी निर्देश या सूचना देने वाले वाक्य के बाद या किसी भी कथन को कहने के लिए, उदाहरण देने के लिए, किसी का नाम लिखने के लिए हम निर्देशक चिन्ह का प्रयोग करते हैं। अब इसका मैं आपको एग्जाम्पल देती हूँ। जैसे सीता ने कहा कि आप घर कब आओगे, तो सीता ने कहा, उसके आगे हम लगाएँगे निर्देशक चिन्ह। माँ ने कहा बड़ों का आदर करना चाहिए, तो माँ ने कहा, इसके आगे क्या लगाएँगे, निर्देशक चिन्ह। इस तरीके से आपको ध्यान रखना है योजक चिन्ह और निर्देशक चिन्ह के बीच में अंतर। नेक्स्ट है देखिए उद्धरण चिन्ह। उद्धरण चिन्ह क्या होते हैं? उद्धरण चिन्ह वो होते हैं जो किसी का कथन ज्यों के त्यों कह दिए जाते हैं या किसी के जो पुस्तक का नाम है, ग्रंथ का नाम है, उसके लिए भी हम यूज करते हैं। चलिए, तो हम किन किन में यूज करते हैं? उद्धरण चिन्ह दो प्रकार के होते हैं। एक तो होता है एकल उद्धरण चिन्ह और एक होता है युगल उद्धरण चिन्ह। एकल यानी कि एक ही लगेगा इन्वर्टेड कॉमा, युगल चिन्ह यानी कि दो लगेंगे। आप देखिए इस तरीके से, और इनको लगाने का तरीका भी आप देखिए। सबसे पहले ये जो भी कॉमा जिसे आप बोलते हैं, ये पहले लगा होता है उल्टा, ठीक है, और फिर लगा होता है सीधा। तो एकल में तो पहले उल्टा फिर सीधा, इस तरीके से। और हम किसी के ग्रंथ के नाम को, उपन्यास के नाम को क्या लिख देते हैं, इनके बीच में लिख देते हैं। युगल चिन्ह में देखिए दो होते हैं उल्टा कॉमा और फिर होते हैं दो उल्टा, दो सीधे कॉमा, ठीक है। तो ये मैं आपको समझाने के लिए बता रही हूँ, तो आप इसको थोड़ा सा आप अपनी नोटबुक में आप इनको करके देखिएगा, क्योंकि एग्जाम में ये इस तरीके से दे दिए जाते हैं कि हम कंफ्यूज हो जाते हैं। तो सबसे पहले क्या है याद रखने के लिए कि दो उल्टे कॉमा, उसके बाद दो सीधे कॉमा। तो यदि हम किसी का वाक्य जो है ज्यों का त्यों कह रहे हैं तो हम युगल उद्धरण चिन्ह के अंदर कहेंगे, और यदि हम किसी की बुक का नाम, किताब का, उपन्यास का, ग्रंथ का नाम हम लिख रहे हैं तो हम एकल उद्धरण चिन्ह में लिखेंगे, ठीक है। जैसे कि मुंशी प्रेमचंद का एक उपन्यास है गोदान, तो हम उसे लिखेंगे एकल उद्धरण चिन्ह में, उल्टा कॉमा, यहाँ लिखेंगे गोदान और फिर सीधा कॉमा, ठीक है। और युगल उद्धरण चिन्ह के अंदर जैसे कि सुभाष चंद्र बोस ने कहा था कि दिल्ली चलो, तो इन युगल उद्धरण चिन्ह के अंदर क्या आएगा? दिल्ली चलो, क्योंकि सुभाष चंद्र बोस ने यही कहा था, दिल्ली चलो। हमने उसमें कोई फेरबदल नहीं किया, उनकी बात को ज्यों का त्यों यहाँ पर लिख दिया गया। नेक्स्ट देखिए विवरण चिन्ह। विवरण चिन्ह कैसे होते हैं? उसका चिन्ह इस प्रकार का होता है, दो डॉट और उसके बाद योजक चिन्ह, ठीक है, दो डॉट और योजक चिन्ह का मार्क लगा होता है, ठीक है। इस तरीके से आप इसको याद रखिएगा, किसका? विवरण चिन्ह का। अब ये हम क्यों लगाते हैं, कब लगाते हैं विवरण चिन्ह? तो इसका प्रयोग जो है वो उदाहरण देते समय किया जाता है। जैसा कि नाम से ही है विवरण, विवरण यानी उदाहरण, तो विवरण देने के लिए या उदाहरण देने के लिए। गांधी जी ने तीन बातों पर बल दिया था। किन तीन बातों पर? तो हम लगाएँगे विवरण चिन्ह और आगे लिखेंगे सत्य, अहिंसा और प्रेम, ठीक है। इस तरीके से विवरण चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट देखिए कोष्ठक चिन्ह। जैसा नाम से ही पता लग रहा है, कोष्ठक यानी कि इस तरीके से बनाया जाता है। कोष्ठक, जो हम कोष्ठक बनाते हैं जिसके अंदर हम क्या लिखते हैं, उपनाम लिख देते हैं। जैसे कि चार वेद हैं, अब हमने ब्रैकेट में लिख दिया, कोष्टक में लिख दिया कि ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, ठीक है। तो आप यदि लिखते कि हमारे चार वेद हैं तब भी वही बात थी, और ब्रैकेट में आपने उन चारों वेदों के नाम लिख दिए हैं तब भी वही बात है। तो इससे क्या उन चारों वेदों की क्या बताई गई, इंपॉर्टेंस बताई गई। तो किसी भी चीज की इंपॉर्टेंस बताने के लिए हम कोष्टक चिन्ह का प्रयोग करते हैं, तो इस चीज को आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखिए त्रुटि पूरक चिन्ह या हंस पद। देखिए इस तरीके का होता है, जैसा कि हंस का पैर, हंस पद यानी कि हंस का पैर जिस तरीके की होता है, जिस आकृति का होता है, उसी तरीके का ये चिन्ह है। इसे आपको याद रखना है कि हंस के पैर के जैसा। और ये कैसा है, त्रुटि पूरक चिन्ह, यानी कोई गलती हो जाती है तो उसकी पूर्ति करता है यह हंस पद या त्रुटि पूरक चिन्ह। जैसे लिखते समय कोई भी शब्द यदि छूट जाए तो हम इस चिन्ह का प्रयोग करते हैं। अब इस चिन्ह का प्रयोग जो है वो भी कैसे करते हैं ये भी मैं आपको बताती हूँ। जैसे कि माता पिता बाजार गए, तो हम बाजार शब्द लिखना भूल गए और हमें उस लाइन को काटना भी नहीं है, हमें उसी में करेक्शन करना है। तो माता पिता बाजार गए, जिसमें बाजार शब्द को हम भूल गए, तो हमने लिखा माता पिता गए। तो हम क्या करेंगे, नीचे हम लगाएँगे हंस पद और ऊपर लिख देंगे हम बाजार। ठीक है, याद रखना है त्रुटि पूरक चिन्ह जो है वह सेंटेंस के नीचे, जहाँ आपका शब्द छूटा है उसके नीचे लिखा जाता है और शब्द जो है वह ऊपर लिखा जाता है। ठीक है, चिन्ह नीचे शब्द ऊपर। जैसे कि राम फुटबॉल खेलता है, अब फुटबॉल जो है वो आप लिखना भूल गए, तो क्या करेंगे, नीचे लगाएँगे हंसपद और उसी के ऊपर लिख देंगे फुटबॉल। ठीक है, इनको मैं आपको जिस तरीके से RBSE की बुक में है उस तरीके से मैं आपको अभी दिखाऊँगी एग्जाम्पल कि किस तरीके से ये लिखा हुआ है। लास्ट देखिए, संक्षेप सूचक का लाघव चिन्ह। अगर आपसे पूछा जाता है लाघव चिन्ह या संक्षेप सूचक, तो दोनों एक ही बात है। ठीक है, लाघव चिन्ह कौन से होते हैं? लाघव यानी कि लघु, किसी चीज को छोटा कर देना। जैसे कि आप लिख देते हैं बी ए, एम ए, तो बी ए के बीच में आप क्या लगाते हैं? लाघव चिन्ह लगाते हैं। ठीक है, पूरा नहीं लिखते हैं। और डॉक्टर लिखते हैं तो पूरा डॉक्टर लिखने की बजाय क्या लिख देते हैं? डॉ लिख देते हैं और उसके बाद क्या लगाते हैं? लाघव चिन्ह लगा देते हैं। ठीक है, डॉट कर देते हैं। पंडित लिखते हैं तो पा लिख देते हैं ऊपर बिंदी और क्या लगाते हैं? लाघव चिन्ह लगा देते हैं। ठीक है, ये देखिए लाघव चिन्ह कैसे है, जैसे डॉक्टर लिखा है यहाँ पर आगे डॉ लिखा और आगे क्या लगा दिया? बिंदी। तो हो गया ये उसको किसको, वाक्य को या शब्द, सॉरी शब्द को छोटा करना। चलिए अब मैं आपको इस बुक के अकॉर्डिंग जो एग्जाम्पल है वो दिखाती हूँ। देखिए पूर्ण विराम का हमने देख ही लिया था कि जब वाक्य पूरा हो जाता है तो हम पूर्ण विराम का प्रयोग करते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखिए, यहाँ पर वाक्य पूरा हो गया है, यहाँ पर वाक्य पूरा हो गया है। एग्जाम्पल देखिए, सुबह का समय था तो यहाँ आपने फुल स्टॉप लगा दिया, ये क्या है? पूर्ण विराम। भारत मेरा देश है, उसके बाद बात खत्म हुई तो लगा दिया पूर्ण विराम। तो अब हम फटाफट से इनके एग्जाम्पल को देखते हुए जाते हैं क्योंकि हम इसको समझ चुके हैं।
नेक्स्ट देखिए अर्ध विराम। अर्ध विराम यानी कि जब पूर्ण विराम से थोड़ा कम समय के लिए रुकें। एग्जाम्पल देखिए, भगत सिंह नहीं रहे, हमने क्या लगाया? अर्ध विराम। वे अमर हो गए, उसके बाद लगाया पूर्ण विराम। नदी में बाढ़ आ गई, क्या लगाया? अर्ध विराम। सभी अपना घर बार छोड़कर जाने लगे, क्या लगाया? पूर्ण विराम। फिर अर्ध विराम से भी थोड़ा सा कम रुकने के लिए अल्प विराम यानी कॉमा। जैसे मैंने आपको बताया राम, श्याम, सीता और गीता, तो राम, श्याम, सीता, इनके बीच में हमने क्या लगाया? अल्प विराम, यानी हम बिल्कुल थोड़ा सा रुके हैं, अर्ध विराम से भी कम। नेक्स्ट देखिए प्रश्न सूचक चिन्ह। तो ये तो हमें पता है कि हम जब क्या, कब, कैसे प्रश्न करते हैं तो हम अंत में पूर्ण विराम के बजाय क्या लगाते हैं? प्रश्न सूचक चिन्ह। क्या तुमने अपना गृह कार्य पूरा कर लिया? ये देखिए प्रश्न सूचक चिन्ह। तुम कब आओगे? ये देखिए प्रश्न सूचक चिन्ह। नेक्स्ट देखिए विस्मय सूचक चिन्ह, जिसमें खुशी, हर्ष, घृणा, दुख, करुणा, दया, शोक, ये भाव प्रकट होते हैं, तो हम इस चिन्ह का प्रयोग करते हैं, ठीक है, इस चिन्ह का फुल स्टॉप नीचे डॉट। वाह कितना सुंदर पक्षी है, खुशी व्यक्त की, तो देखिए वाह के आगे लगाया हमने और अंत में भी लगाया। अरे तुम आ गए, तो देखिए अरे के आगे लगाया विस्मय सूचक चिन्ह और अंत में भी लगाया। नेक्स्ट देखिए योजक चिन्ह। योजक चिन्ह जो कि निर्देशक चिन्ह से थोड़ा सा छोटा होता है। सभी के जीवन में सुख दुख तो आते ही रहते हैं, तो देखिए सुख और दुख के बीच में हमने क्या लगाया? योजक चिन्ह। नेक्स्ट देखिए जो निर्देशक चिन्ह है वो योजक चिन्ह से थोड़ा सा बड़ा होता है। तो देखिए हमारे देश में अनेक देशभक्त हुए, तो हमने क्या कर दिया? सूचना दे दी। अब कौन कौन से हुए? भगत सिंह, तो हमने थोड़ा सा रुके, सुभाष चंद्र बोस थोड़ा सा रुके, गांधी जी आदि, और उसके बाद पूर्ण विराम। माँ ने कहा, क्या कहा? बड़ों का आदर करना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर दो चिन्ह लगे हुए हैं, कहा के आगे क्या लगा है? निर्देशक, निर्देशक चिन्ह, अंत में है पूर्ण विराम। नेक्स्ट देखिए उद्धरण चिन्ह। तो देखिए उद्धरण चिन्ह दो टाइप के होते हैं, मैंने बताया इकहरे और दोहरे। इकहरे जिसको मैंने बिल्कुल स्पष्ट कर दिया था कि किसी का ग्रंथ, उपनाम, इनको हम कहाँ लिखेंगे? सिंगल उद्धरण चिन्ह इन्वर्टेड कॉमा में लिखेंगे, ठीक है। जो इकहरा उद्धरण चिन्ह है उसके अंदर लिखेंगे। और किसी की बात जो है ज्यों की त्यों कही गई है तो हम दोहरे इकहरे चिन्ह में लिखेंगे। कैसे? देखिए।
गोदान प्रेमचंद का प्रसिद्ध उपन्यास है। तो देखिए गोदान किसी का ग्रंथ है, किसका? मुंशी प्रेमचंद का। तो हमने इनको इन, सिंगल इन्वर्टेड कॉमा में लिख दिया। और सुभाष चंद्र बोस ने कहा दिल्ली चलो, तो दिल्ली चलो क्या है? ज्यों का त्यों कही गई बात, ठीक है, इसको ध्यान रखना है। विवरण चिन्ह देखिए, विवरण में क्या था? गांधी जी ने तीन बातों पर बल दिया। किस पर बल दिया? सत्य, अहिंसा और प्रेम पर, ठीक है। तो विवरण चिन्ह या निर्देशक चिन्ह, तो इनमें ज्यादा अंतर नहीं होता है। निर्देशक चिन्ह में हमने क्या देखा था कि किसी भी निर्देश या सूचना, वहां पर निर्देश या सूचना होगी तो निर्देशक चिन्ह होगा, और जहां पर विवरण या उदाहरण, उदाहरण प्रस्तुत किया जाएगा तो वहां पर विवरण चिन्ह का प्रयोग होगा। तो उदाहरण ही है कि गांधी जी ने तीन बातों पर बल दिया था। किस बात पर बल दिया था भाई? तो उदाहरण है जैसे सत्य, अहिंसा, प्रेम, इन पर, ठीक है। अब आपको स्पष्ट हो गया होगा। कोष्टक चिन्ह देखिए, वाक्य में के बीच में आए पदों शब्दों को पृथक रूप देने के लिए कोष्टक में लिखा जाता है। जैसे यहाँ चारों वेदों की महत्ता बताई गई। अब वो कौन से चार वेद हैं? तो जिसको आते हैं वो तो इन्हीं में समझ गया होगा कि यहाँ चारों वेदों की महत्ता बताई गई है, और जिनको नहीं भी समझ में आया है तो वो कोष्टक चिन्ह के अंदर लिखे गए वाक्यों को देखकर समझ जाएंगे, ठीक है। इस तरीके से कोष्टक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। अगला देखिए, त्रुटि पूरक चिन्ह या हंसपद, तो जो कि हंस के पद यानी पैर के जैसा होता है। श्रेया माता पिता के साथ गई, कहाँ गई ये हम लिखना भूल गए थे, तो हमने लिखा बाजार, ठीक है। अब लिखा कैसे है, इस चीज का विशेष ध्यान रखना है। यहाँ पर भी ये बिल्कुल बीच में दिया हुआ है, यहाँ बीच में नहीं होता है, बिल्कुल यहाँ नीचे होगा, यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर लगाएंगे हंसपद, और यहाँ पर तो हम लिखना भूल ही गए थे, तो यहाँ कुछ नहीं है, ऊपर होगा बाजार, यानी शब्द होगा ऊपर और चिन्ह होगा नीचे। संक्षेप सूचक देखिए इस तरीके का मार्क है। जैसे हमने बताया कि ये लाघव चिन्ह होता है, लघु रूप होता है। जैसे बीए हमने डॉट डॉट लगा के इसको क्या कर दिया, शॉर्ट कर दिया, छोटा कर दिया। डॉक्टर के नाम को क्या कर दिया, बिल्कुल छोटा कर दिया लाघव चिन्ह लगाकर। हम इसको देखकर ही समझ गए कि हाँ डॉक्टर लिखा हुआ है। पंडित देखिए ऊपर बिंदी पंड लिखकर और यहाँ पर क्या लिख दिया, डॉट, तो ये क्या बन गया, संक्षेप सूचक चिन्ह है या इसे लाघव चिन्ह कहेंगे। I hope आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आया होगा। मैंने बहुत अच्छे से ही क्लियर कर दिया है यहाँ पर। आपका विराम चिन्ह में एक या दो मार्क्स जो है वो एग्जाम में यदि आते हैं तो आप बिल्कुल भी उनको गलत नहीं करेंगे। इसी तरीके से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.